नौजवान पनकारों के लिए केलिग्राफिक एजिबीशन कम वर्क्शोप का एहत्माब मौसमे सर्मा के मदे नज़ा एलेक्टिक ब्लांकेट का फल्पूल रहा कारोबार और अप खेलेगा कश्मीर प्रोग्राइम के तहर टाइक्वांडो चंभी शिप का किया गया एहत्माब नमस्कार आदाब मैं हूँ आपके साथ शबनम हसन और आप देख रहे हैं कश्मीर नामा बात सबसे पहले करते हैं जमु कश्मीर की पनोसकाफत को फरोग देने की संथमी के जाने वाले इकदाम की खुबसूरत लिखावट वाली कैलिग्राफी यहां की पनोसकाफत का एहम हिस्सा है बदलते वक्त के साथ ये फन तारिक के पनों में सिमट करना रह जाए इसके लिए इस फन में माहिर लोगों को ऐसे प्लैटफॉर्म की दरकार है जहां पर वो उसकी नुमाईश कर सके उन सिया बाले स्पेश है हमारी ये खास रिपोर्ट टूरिस्म महक में और डिपार्टमेंट आफ टूरिस्म डेवलप्मेंट कॉर्पोरेशन के जारिब से क्यालीग्राफी वर्क्शॉप कम एग्जिबिशन का एहतमाम किया गया बहुत कोविड के दूरान बहुत लोग इसकी और बहुत अट्रैक्टिर थे कैलिग्राफी कोई पैन से कोई 3D कोई कुछ भी कर रहा था तो इन लोग ने एक अच्छा प्लाटफॉर्म लिया कि सब आए अपने आर्ट एग्जिब्शन एस वेल एस वर्क्शॉप की तरह य बनते जाएंगे तो कैलिग्राफर्स भी आगए आएंगे और बाकी को भी बूस्ट मिलेगा जो इनके बाद जो सीख रहे हैं उन्हें भी थोड़ा मौटिवेशन मिलेगा हैं खतादी के एक से बढ़कर एक नमूनों को नुमाईश के लिए यहाँ पर पेश किया गया इस प्रेटफॉर्म के जरिये नौजवान फनकारों को अपने इस फन को मनजर आम पर लाने का मौका मिला अलग अलग तरह के खुबसूरत तसावीर और फन खतादी की नमाईश लोगों को उसकी तारीखी एहमियत से रूबरू कराने में एहम साबित होई सदियों पुराने इस तारीखी फन को तहफुज अदा करने और उसे बुलंदियों तक पहुचाने में इस तरह के प्रोग्राम के एहतमाम की मजीद एहमियत है यह इस सकाफती फन के तई नई पीड़ी को रागिप करने के लिहाज से भी एहम है हाथों की खुबसूरत लिखावट को खताती कहते हैं यह आम लिखावट से थोड़ी अलग होती है कम स्याही सूखने वाले कागज पर इसे ब्रश, क्रोकिल, मुख्तलिफ तरीके के स्टोप या फिर मोटी निब वाले पैन के मदद से लिखा जाता है यह एक अलग अंदाज में लिखने का फन है अलग-अलग रंगों और डिजाइन वाली इस लिखावट की खुब्सूरती देखते ही बनती है यह आम लिखावट से अलग होती है और इसमें महारत हासिल करना जरूरी होता है इससे पहले भी हमने कई इवेंट कि हैं जिसका मकसद ही है कि कश्मीरी बच्चे का जो कश्मीर में जो कल्चेरल कल्चेरल जो हीरिटेज आइटेम हैं उनको प्रमोट करना है क्योंकि हम कई सारी चीज़े जो भूल चुके हैं इसी तरह यह जो आज का कैलिग्राफिक आर्ट कम मालण यह जो एक्जिबिशन है इसमें यहां एक्जिबिशन कम कमपेट्शन है यहां तो इसको क्यों बढ़ावा दे रहा हैं यह टूरिजम डिपार्टमेंट ने इनिशेटिव लिया है यह फन बख्त के थपेड़ों के सामने डब न तोड़ने पाए इसके लिए इसमें महारत रखने बालों को इस तरह के मौके पराहम करानी की दरकार है फनों सकाफत के इस रिवायत के कदरदानों की ताधाद कम नहीं है बस जरूरत इस बात की है कि इसके फनकारों और कदरदानों को एक साथ एक प्लेटफॉर्म पर लाया जाए जम कश्मीर के नौजवान इस फन को जिन्दा और जावेद रखने की कोशिशों में जुटे हुए और उन्हें इस तरह के मौके फराहम कर इससे बुलंडियों तक पहुचाया जा सकता है और बात करते हैं कश्मीर में गर्म कप्रों की पैदावार के कारोबार में इजाफे की यहाँ पर दर्जे हरारत में दर्च हो रही गरावट के मद्दे नसर फिलहाल सर्दी में कमी आने की कोई उमीद नसर नहीं आ रही है लिहाजा लोग सर्दी से बचने के लिए मुक्तलिफ किस्म के साजो समान की खरिदारी करने में जुटे हैं इसी में से एक है इलेक्ट्रिक ब्लांकेट सर्दी के शिदत को मलहू से खातिर रखते हुए तयार शुदा इस ब्लांकेट को सर्दी के दौरान जिस्म को गर्म रखने के लिहाज से मुफीद माना जाता है और इसकी माग में जबर्दस्त इजाफे से कारोबारियों को बड़ी राहत मिल रही है देखे ये खास रिपोर्ट कश्मीर के बालाई इलाकों में हो रही बर्खबारी से यहां के दरजे हरारत में लगातार गिरावर्ट दरज हो रही है सर्द कर देने वाली यहां की ठंड से बचने के लिए लोग रिवायती पहनावा, फेरन, मकामी सतह पर तयार होने वाले फर्शूस के साथ साथ उनी पैदावार का मुदबादल भी उनके पास है इसके साथ ही इलेक्टरिक ब्लैंकेट का चलन भी तेजी से बढ़ रहा है मुक्तलिफ डिजाइन और मुक्तलिफ रंगों में मौजूद ये ब्लैंकेट इन दिनों लोगों की पसंद का बाईस बने हुए है जब लोगों के लिए फाइदे की बात है और दूसरी बात यह है कि पराने जमाने में काउने इस्तिमाब उसके कपड़े भी खराब हो जाते थे और बाकी चीज भी होते हैं उस परेशानी होते हैं आज इलेक्टरानिक का दोर रहा है कमले ये बहुत अच्छी चीज है वाटरप्रूफ मेटेरियल से तयार इस ब्लैंकेट में तमाम तरह के सेफटी फीचर का ख्याल रखा जाता है इसमें टेंपरेचर को कंट्रूल करने की सहूलत भी है इसे अपनी जरुवत के मताबिक घटाया बढ़ाया जा सकता है हलकी गजट का इस्तमाल होने से इसमें बिजली की भी जादा खपत नहीं होती है वजन कम होने से एक तो इसका हर कोई इस्तमाल कर सकता है और साथ ही इसे एक जगा से दूसरी जगा आसानी से ले जाया जा सकता है मकामी सतह पर तयार होने से इसकी कीमत भी लोगों की जेब पर भारी नहीं पड़ती है यह हम पिछले पुछी साल से इसको मतलब बेज रहे हैं ठीक है और आज इसकी नीड हो गई है जबरदस यह बहुत सेफ है और इसमें मतलब काल्टी वाइज है जील इसका बड़ा नाम है सोनी है राइमंड है ऐसे बहुत काल्टी है इसमें और यह आज कल मतलब हर गर में इसकी चाहत है सर्द मौसम के लिहाज से मुफीद इस ब्लैंकेट को मकामी सतह पर तयार किया जाता है यह आम तोर पर दूसरे ब्लैंकेट की तरह ही होता है इसकी सिलाई के दौरान इसमें थर्मो स्टेट का स्तमाल किया जाता है इसके बाद इसमें हीटिंग एलिमेंट को लगाया जाता ह इलेक्ट्रिक पैदावार होने की वज़े से इसकी अच्छी तरह से जाच परताल की जाती है और फिर उसे बाजार में मुहया कराया जाता है इस काम के लिए खास तरह की जानकारी जरूरी है और इसमें माहिर होने के बाद इसके जरीये खुद कफील बना जा सकता है इसका सारा मिटेर्याल बाहर से आता है तो सबसे पहले उसकी कटिंग होते है साइज के इसाब से फिर उसमें प्रिंट होता है वो प्रिंट जिसमें एलिमेंट डलता है उसकी सिलाई होती है सिलाई के बाद उसमें element डलता है तो उसके बाद जो उपर वाला इसका कबड़ा होता है उसके अंडर डालना होता है जिसमें बाहर से border में ये लगता है लेस और उसका switch का portion जो है वो बाद में उसको fix होता है ठंड से बचने के लिए तमान तरह के तरीकों पर लोग अमल कर रहे हैं इसमें उनी कपडों के अलग-अलग पैदावार से लेकर electric blanket शामिल है यहां के बाजारों में लोग अपनी जरूरत और पसंद के मताबिक इन पैदावारों को खरीदने में जुटे रहते हैं यहां के सर्द कर देने वाली ठंड के दोरान यहां पर गर्म कपडों का कारोबार तेजी से फलता फूलता है और अब बात करते हैं जमू कश्मीर के जिला राजोरी के इलाके में काश्टकारी के जानी बड़ते नौजवानों के रुझान की भारत का शुमार काश्टकारी पर मुनहसर एक मुल्की के तौर पर होता है और इसकी मिसाल जम्मो कश्मीर के जिला राजोरी में भी देखने को मिलती है जहांकि आबादी का बड़ा हिस्सा काश्टकारी से मुनसलिक है एहम पेश्राफ्त यह है कि अब काश्टकारी के जानिब नौजवान तपका भी रागिब हो रहा है जिसकी वजह से काश्टकारी के तरिकायकार को लेकर काश्टकारों के नजरिये में बदलाव भी साफ दिख रहा है रिवायती काश्टकारी से हट कर अब काश्टकार सबस्यों की पैदावार को दर्जी देते नजर आ रही है और इसके लिए और्गानिक तरीके की खेती बाड़ी पर भी अमल कर रही है इस हवाले से पेश हमारी ये रिपोर्ट लाइन आफ कंट्रोल से मुंसलिक जम्बू कश्मीर का राज़ौरी जिला अपनी मखसूस जोग्राफियाई सुरतिहाल के सबब दुश्वार गुजार इलाके में शुमार होता है यहाँ के आबादी के बड़े हिस्से का जर्याए माश काश्टकारी है लेहाजा राज़ौरी के देही इलाकों में काश्टकारी से मुतालिक सरगर्वियों के नजारे बेहदाम है लेकिन इन सरगर्वियों में जो तब्दीली नजर आती है वो काबले घौर है यहाँ के काश्टकार अब महज रिवायती काश्टकारी पर ही मुनसर नहीं है इदर के दूर दूर से लोग आते हैं सबजी लेके बहुत मैंद्ट करके आपना गर का खर्चा वगःरा सब चलाते हैं तकरीबन सारे लोग सबजी के उपर ही डिपेंड है मैंद्ट करते हैं तो सारा तकरीबन जो 80% लोग जो गुरुबा जा किसान लोग हैं सबजी के उपर ही डिपेंड हैं। इनका सारा बिजन जो है सबजी से ही चलता है। काश्टकारी की जानिब राजवरी का नौजवान तब का किस तरह से रागिब हो रहा है। उसकी एक मिसाल है कार्टिक शर्मा। आला ताली मियाफता कार्टिक शर्मा ने नौकरी या कोई दीगर पेशा अपनाने की बजाए काश्टकारी के शोबे में किसमत आजमाने का फैसला किया। और सबजियों की पैदावार पर तबज्व मर्कूज करते हुए नैने तजुर्बे किये और इसमें उन्हें महकमा जिरात का भी भरपूर ताउन मिला। आज कार्टिक शर्मा को एक काम्याब और मिसाली काश्टकार में शुमार किया जाता है। इसका अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि कार्टिक शर्मा जम्मो कश्मिर के लेटिनन गवर्नर के हाथों से इनुवेटिव फार्मर आवार्ड भी हासल कर चुके हैं जो कि यकीनन एक बड़ी हुसूल्याबी है। कि हमें इस अवार्ड से कितनी खुशी मिली है क्योंकि जे कोई चोटी मोटी बात नहीं थी हमारे लिए कि यह सब्से हाथ मिलाना और उनके हाथ से अवार्ड लेना सब्सें बहुत बड़ी बात है हमारे लिए। सर हमारा अपना काम था, इसमें हमने जॉब सिकर की जगा, हमने जॉब प्रोवाइडर का काम किया, इसमें हमारे साथ कम से कम तीन चार बंदे और जो अपने घर का गुजारा कर रहे हैं, जो हमारे साथ जुड़े, हमने लोगों को और भी बताया, इस वार मैंने खुद से काश्टकारी के शोबे से नौजवान तपके के जुरने का एक और फाइदा ये हुआ है कि और्गनिक तरीके से खेती बारी का चलंग पहले के मुकाबले कहीं जादा बढ़ा है सबजों की पैदावार में और्गनिक खात का इस्तमाल किया जा रहा है दरसल जिस तरह से लोगों में और्गनिक सब्जों के इस्तमाल को लेकर बेदारी बढ़ी है उसी का नतीजा है कि बाजार में और्गनिक सब्जों के मांग में इजाफा दर्ज हुआ है सेहत के लिहाद से और्गनिक सब्जों का इस्तमाल मुफीद तो है ही काश्टकारों के लिए भी और्गनिक तरीके से पैदा की गई सब्जियां मुनाफ़े का सौदा साबित हो रही है जो और्गनिक सब्जियां जो लोग उगा रहे हैं जो हमारे कैसान उसकी बहुत वैल्यू है और अगर वो मेन मारके हैं बड़ी मारकेट में जाते हैं तो उसको जएदा पैसा भी मिलता है और ये जो आर्गनिक सब्जियां हैं ये हैल्ज के लिए बहुत अच्छी होती हैं इवन सुंदर बड़ी में जो बड़े बड़े फार्मर हैं 20-30 कनाल के वो भी आर्गनिक तरीके से ही हमारे सब्जियां त्यार करते हैं और वो मारकेट में लाते हैं जो के हैल्ज के लिए बहुत अच्छी होती हैं और अच्छा मनाफ़ा भी देती हैं अगर आज नौजवान तबका काश्टकारी के शोबे की जानिव रागिब हो रहा है तो उसकी वज़ा ये है कि उसे इस शोबे में इमकानात नजर आ रही हैं इसकी वज़ा भी है अब काश्टकारों को रवायती काश्टकारी का बहतर मुतबादिल मिल गया है और कैश क्रॉप को तरजीह देना इसकी तस्दीख कर देता है लेकिन यहां महकमाई जिरात की कोशिशों को भी नजर अंदाज नहीं किया जा सकता है जिसने काश्टकारों की हर तरह से मदद करके उन्हें तजर्बात करने के लिए आमादा किया और उसका ही नतीजा है कि आज बेहतर नतीजे भी परामद हो रहे है आगे बढ़ने से पहले आईए डालते हैं एक नजर सोशल मीडिया पर जहां पर जमो कश्मीर की कई छोटी बड़ी खबरे सुर्खियों में है कश्मीर की प्रियाशागौर इंटर्प्रेनिओर बन कर लोगों के लिए तरगीब हासिल करने का बनी जर्यान बेकरी के तहीं उनकी दिल्चस्पी को उनके कुन्बे का मिला ताऊन कुन्बे से मिले होस्टले से उन्होंने लागडाउन के दर्मियान शुरू किया आनलाइन बेकरी का कारोबार जरूरतमंदों और गरीब लोगों को राहत पहुचानी की श्रीनगर पुलिस की कोशिशे हैं जारी गुदुश्टा दिनों पुलिस की जानिब से उन्हें कोविड-19 के तई बेदार बनाने के लिए किया गया प्रोग्राम का एहतमाम मोहिया कराई गई सेफ्टी किट्स जम्मो कश्मीर के बारा मुला जिले से तालुक रखने वाले 23 साला गुलोकार ने कश्मीरी फोक म्यूजिक को बुलंदियों तक पहुचाने का उठाया बीड़ा कश्मीर के इस माला माल विरसे को अपनी सुरीली आवाज से आगे बढ़ा रहे हैं आदिल मन्जूर इसे जिन्दाओ जावेद रखने में उनकी कोशिशे है ताबले तारी गैशतगर्द मतासिर जुनूबी कश्मीर के पुलवामा जिले के अवंती पुरा इलाके से तालुक रखने वाले फरहान मजीद ने कायम की मिसाल उन्होंने कमर्शल पालेट का हासिल किया है लाइसेंस इस काम्याबी को हासिल करने वाले वो कश्मीर के पहले सबसे कम उम्र नौजबान है कश्मीर में मुनकिदा टैलेंट हंट शो में उभरते फंकारों ने बांधा समा यंग आर्टिस्ट के टैलेंट को मंजर आम पर लाने और कश्मीर की कल्चरल और टेडिशनल सरगर्मियों को फरोग देने के मदे नजर इसका किया गया था एहतमाम जम्र कश्मीर की कटवा जिले की 19 साला खातून रितंबरा अपने आर्ट वर्क से लोगों को कर रही है है हैरान बिना किसी तर्बियत के स्केचिंग में उन्हें महारत है हासल कश्मीरी नوجवान अपने ख्यालात को आर्ट के जरिये कर रहे हैं पेश पुंच जिले के नवाज राथियर की बड़ी काम्यावी साल 2019 वीस में रजी ट्रॉफी और 2018 उन्निस के सेद मुश्ताक अली ट्रॉफी खेलने वाले बन गए हैं इस जिले के पहले खिलाडी और अब बात करते हैं गैजेट्स की HTC ने अपने मिट रेंज स्मार्टफोन को बिना किसी एलान के साथ अपनी वेबसाइट पर लिस्ट कर दिया है मुल्क में इसे कब लॉंच किया जाएगा इसका अभी तक ओफिशिल तौर पर एलान नहीं किया गया है Desire 21 Pro 5G स्मार्टफोन की क्या है खुबिया आएए डालते हैं इस पर एक नजार HTC Desire 21 Pro 5G स्मार्टफोन मिड रेंज स्मार्टफोन है इसमें Snapdragon 690, 5G प्रोसेसर और 8GB RAM समेत 128GB स्टोरेज मौजूद है इसे MicroSD Card के जरीए बढ़ाया जा सकता है Photography के लिए इसमें Quad Rear Camera सेटप दिया गया है इसका Primary Camera 48MP का, Secondary 8MP का है इसमें कुल मिलाकर 4 Camera दिये गये हैं 5000mAh की बैटरी वाले इस स्मार्टफोन में 18W Fast Charging Support दिया गया है Charging के लिए इसमें USB Type-C Port भी शामिल है और अब बात करते हैं खेल कूत को फरोग दिये जानी की जमीनी सता पर खेल हुनर को निखारना फिर उन्हें इसे साबित करने का मौका फरहाम करने के मद्दे नज़र अब खेले का कश्मीर प्रोग्राम का आगास क्या गया है श्रीनगर में टाइकॉंडो चैंपिंशिप के एहतमाम के साथ इसकी शुरुआत की गई है अलगला कैटेगरी की इस चैंपिंशिप में बड़ी तादात में बच्चों ने हिस्सा लेकर अपने खेल हुनर का मुझाहिरा किया यूनियन टेरिटरी लेवल का ये मुकापला इस खेल में उनके करियर को नई सम्त देने में भी एहम साबित होने वाला है खेलकूत को फरुक देने के लिहास से एहमियत की हामिल चैंपिंशिप के हवाले से पेश है हमारी ये खास रिपोर्ट बच्चों की मजबूई तरक्की के लिए जरूरी है खेलकूत उसमें नई तवानाई पैदा करने के लिए इसमें करियर के इमखनात को तलाशने के साथ साथ खुद को फिट रखने के लिए इसकी मजीद एहमियत है। इन्ही पहलों पर वार करते हुए कश्मीर में अब खेलेगा कश्मीर नामी प्रोग्राम का आगाज किया गया है। इसकी पहली सिरीज की तौर पर श्री नगर में गुदश्टादी नो यूनियन टेरिटरी लेवल की टैकवांडो चैंपियंशिप का एहतमाम किया गया। घर सरकारी इदारे की जानिब से मुनाखिदा इस चैंपियंशिप को स्पोर्ट्स काउंसल का ताउन भी हासल था। ये स्पोर्ट सिरीज और चैंपियंशिप की शुरुआत है। दो रोजा इस मुकाबले में कश्मीर के अलग-अलग हिस्सों के 250 खिलाडियों ने शिर्कत की। मार्शल आर्ट गेम के इस फॉर्मेट के लिए मुक्तलिफ एज ग्रूप की कैटेगरी बनाई गई थी ताकि बराबरी की सता पर टैलेंटेट बच्चों का इंतखाब किया जा सके। अटेकिंग और डिफेंस के इस गेम में उनकी सलाहियत देखते ही बन रही थी। उनका खेल हुनर काबले तारीफ है और उन्हें इस तरह का प्लैटफॉर्म मुहया कराने की दरकार है ताकि उनके फॉसले को बुलंदी मिल सके। यहां पर बहुत अच्छा लगा हमें आकर बहुत मदा आ रहा है यहां हमें तो यहां पर हमें सेर्ब डिफेंस करता है इस से आ अच्छा लगता यहां आकर और हम यहां पर कुछ सीखेंगे मैं आगे जा सकती हूं इस चैंपिंशिप से क्यूंकि अगर मैंने इसमें जीता तो मैं बहुत अच्छा जाओंगी और आगे जाके मैं इससे आच्छा खेलू इंडिया प्रोग्राम की तर्श पर अब खेलेगा कश्मीर प्रोग्राम की शुरुवात की गई है इसमें अलग-अलग खेलो को प्रोमोट करने का अजम किया गया है इससे एक तो खिलाणियों को अलग-अलग पर अपने टैलेंट को पेश करने का मौका मिलेगा खेलकूत का माहल कायम होने से बच्चे अपनी तवानाई का सही सम्ट में इस्तमाल कर सकेंगे खेलकूत से मुतालिक इंफ्रस्ट्रक्चर को मजबूत करने से लेकर अलग-अलग खेलों के लिए वक्तन-फवक्तन टूर् रहा है। इसके मुझबत नतीजे भी बरामत हो रहे हैं। Union Territory में खेलकूत की सरजर्मियों को सालों भर जारी रखने का इंतजाम किया जा रहा है। इसके लिए यहां के सभी जिलों में इंडोर स्टेडियम की तामीरों तौसी का अज़्म किया गया है। इंडोर स्टेडियम के बनने से न सिर्फ जमीनी सतह पर खिलारियों के खेलकूनर को निकारने में मदद मिल रही है। बलके मुक्राबले का एहतमाम कर उनके टालेंट को मंजरे आप पर भी लाया जा रहा है। यह बच्चों में खेलकूत के तहीं दिल्चस्पी पैदा करने में भी मददकार साबित हो रहा है। और अब हम आपको लिए चलते हैं एंटर्टेन्मेंट के दुनिया में। सोशल मीडिया के प्लाटफॉर्म पर धूम बचा रहा है। हनी सिंग के गाने के टीजर रेलेस के हवाले से देखे हमारी यह कास रिपोर्ट। वशोर सिंगर और रैपर योयो हनी सिंग एक बार फिर से धमाल बचा रहे हैं। वो एक और गाने के साथ लोगों के सामने पेश हैं। सैया जी बोल वाले उनके आडियो वीडियो एल्बम में उनके साथ बॉले वो डदाकारा नुस्रत फरूचा भी नजर आने वाली हैं। इस गाने को शायकीन खूब पसंद कर रहे हैं। योहानी सिंग लगातार अपनी आवाज और अपने अंदाज से लोगों का खूब इंटर्टेन्मेंट कर रही हैं। हाली के दिनों में उनके दो गाने रिलीज हो चुके हैं, जिसमें फर्स्ट किस और जिंगल बेल शामिल है। उनके गानों को शायकीन की जानिब से जबरदस्त पॉजिटिव रेस्पॉंस मिला था। अब वो तीसरे गाने सैया जी को भी पेश करने की तैयारी में हैं। इस गाने में उनके साथ अदाकारा नुस्रत भरूचा भी है। इसमें दोनों की वीच की जोडी कमाल की नजर आ रही है। और बात करते हैं अदाकार अक्षिर कुमार के नए वीडियो की। फिल्ट सूरे वंशी के सैट का ये वीडियो इन दोनों सोशल मीडिया के प्लाफॉर्म पर धमाल मचा रहा है। जब अदस फाइटिंग वाला ये वीडियो अक्षिर कुमार और रोही शेटी के बीच का है और ये मामला पूरी तरह से फिल्मी है। अक्षिय कुमार के इस वीडियो को खोब पसंद किया जा रहा है और लोग इसे जम कर शियर भी कर रही है। पेशे अमारी ये रिपोर्ट। एक के बाद एक फिल्मे करने के लिए मशूर अदाकार अक्षिय कुमार सोचल मीडिया के प्लैट्पॉम पर भी हमेशा सुर्खियों में बने रहते हैं। उनके फिल्म सुरिवन्शी कोरोना वायरस के फेशे नजर रिलीस नहीं हो पाई। मगर ये फिल्म लगातार चर्चा में बनी हुई है। वुजश्टा दिनों इस फिल्म के सेट से रिलेटिट एक वीडियो को शेयर किया गया है। जिससे इसको लेकर शायकीन की पेश सब्री बढ़ गई है। माधाड और एक्शन से भरपूर फिल्म है सूरेवांशी। जल्द ही रिलीस होने वाले इस फिल्म के सेट से जुड़े एक वीडियो को सोशल मीडिया के प्लाटपॉम पर रिलीस किया गया है। इस वीडियो के शुरुआत में केट्रिना कैव भी नजर आ रही है। और वो इस खबर की जानकारी दे रही है। इसमें आक्शे गुमार और रोहिशेटी एक दूसरे से भिरते नजर आ रही है। दोनों के बीच हाथा पाई इस कदर बढ़ गई है कि इस पूरे मामले में पुलिस को दखल देना पड़ा। दरसल ये दोनों के बीच की असल पाईट ना होकर फिल भी है। शायकीन इस पाईटिंग वीडियो को खोग इंजॉई कर रही है। और अब बात करते हैं अदाकार सलमान खान के एक्शन मोड वीडियो की। बात चाहें फिल्मों की हो या फिर रियल लाइफ की सलमान खान का अंदास बया जुदा रहता है। सोशल मीडिया के प्लाटफॉर्म पर उनके अलग-अलग वीडियोस मौजूद हैं जो इसकी तस्दीक करते हैं। उनके जोरतार एक्शन वाले वीडियो के हवाले से पेश है हमारी ये खास रिपोर्ट। अदाकार सलमान खान जबरदर्स तवानाई से भरपूर रहते हैं। फिल्मों में उनके एक्शन और उनकी एक्टिंग की तहीं लोगों की दीवानगी देखते ही बनती है। सलमान खान हमेशा फिट रहने के फंडे पर अमल करते रहते हैं। इसके लिए वो कई तरह की कसरत करते हुए भी देखे जा सकते हैं। स्वेमिंग फुल में उल्टी चलांग लगाने की बात हो या फिर घुड सवारी में अपने जोहर को दिखाने की बात हो। वो अपने अलग-अलग वीडियोस को शेयर करते हुए अपने मद्दाहों को हमेशा तवानाई से लबरेस बने रहने की तरकीब भी देते हैं। इस हफते बस इतना ही हमें दीजे इजासत अगले हफते से दिन से वक्त फिर होगी मुलाका तब तक के लिए नमस्कार खुदा हाफिज